जय श्री कृष्ण। कन्या राशि के लिए इस वर्ष मई के बाद में बहुत सी तालियां बजने वाली है। यह जो समय शुरू होने वाला है मई के बाद में, गुरु का एक मई को जब राशि परिवर्तन होगा और आपके नाइन्थ हाउस में जो ये गुरु चले जाएंगे तो जो व्यापार में दिक्कतें आ रही थी वह भी काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। मान सम्मान में वो जिस तरह से बात नहीं थी, सब कुछ होते हुए भी एक खटास रह जाती थी या वो काम करने के बाद में भी वो क्रेडिट नहीं मिलता था, तो मई के बाद में वह क्रेडिट भी मिलना शुरू हो जाएगा। शनि का गोचर आपके सिक्स्थ हाउस में है। अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मई के बाद में बहुत ही शानदार योग है कि वह कंपटीशन आप निकाल लें। अगर आप नौकरी चाहते हैं तो नौकरी भी जब तक शनि आपके सिक्स्थ हाउस में बना हुआ है मार्च 2025 तक बहुत ही अच्छे योग हैं, पूरा दम लगाइए। आपकी नौकरी गवर्नमेंट नौकरी में ट्राई कर रहे हैं तो वहां पर भी लग सकती है। नौकरी में फ़ायदा मिल सकता है। भाग्य का साथ मई के बाद में बहुत बढ़ जाएगा, भाग्य का साथ भी मिलना शुरू हो जाएगा। तो कुल मिला के कहा जाए तो यह साल आपके लिए बहुत ही तगड़ा रहने वाला है, अच्छा रहने वाला है। शनि और गुरु दो ग्रह जो बड़े हैं वह आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देने वाले हैं। लेकिन कहीं ना कहीं कोई ना कोई बात होती है, तो आपके लिए जो समस्याएं खड़ी करने वाले जो दो बड़े ग्रह हैं वह हैं राहु और केतु। केतु और राहु जो हैं आपके लगन में और सप्तम भाव में बने हुए हैं, तो इस वजह से अपनी हेल्थ को लेकर इस वर्ष थोड़ा सा विशेष ध्यान दें। कोई आकस्मिक समस्या, आपके शारीरिक समस्या आपको आ सकती है और वह परेशान कर सकती है। तो इसका उपाय भी बता देते हैं। सिंपल सा उपाय करना है, वृद्धाश्रम हो गया या बच्चों का कोई आश्रम हो गया या जो फिजिकली चैलेंज बच्चे जहाँ रखे जाते हैं, मानसिक विमंदित बच्चे वहाँ रखे जाते हैं, एक नियम बना लीजिए कि वहाँ जाइए, कुछ डोनेशन कीजिए, कुछ अच्छा काम करके आइए, तो ये राहु केतु की जो दिक्कत है वह भी आपकी चली जाएगी। और यह साल वास्तव में अगर आप प्रयास करते हैं ईमानदारी के साथ में तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक करना कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। नौकरी में बहुत बड़ा फायदा होना कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। तो इस वजह से, और लोन का मैटर चल रहा है, कर्ज का कोई मैटर चल रहा है, तो वहां पर भी अच्छे परिणाम आना, लोन मिल जाना, लोन पूरा चुका देना, कोर्ट कचहरी के अंदर कोई मुकदमा चल रहा है तो उसके भी अच्छे परिणाम आ जाना, भाग्य का पूरा साथ मिल जाना। तो इस तरह से ये साल तो बहुत अच्छा है। राहु केतु थोड़ी सी समस्याएं, थोड़े से झटके देते रहेंगे, लेकिन फिर भी बहुत ही अच्छा साल है और यह बहुत अच्छा आप बना सकते हैं अपनी मेहनत के साथ में। ग्रह आपको फायदा देने को तैयार हैं। सबसे पहले तो आप ये सारी डेट्स नोट कीजिए, ये जितनी भी डेट्स दे रखी हुई है इनका स्क्रीनशॉट संभाल के रख लीजिए। इन डेट्स पे आपको कोई भी नया काम नहीं करना है। इस समय चंद्रमा आपका चौथा, आठवां और बारहवां रहेगा, तो अगर आप कोई भी नए काम की शुरुआत करेंगे, मकान लेना, वाहन लेना या कोई भी तरह की रिस्क लेना, तो यह इस समय थोड़े से आपको नेगेटिव परिणाम मिल सकते हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखना, इन डेट्स पे आप कुछ भी नया काम नहीं करना। अब हम महीने वाइज चलेंगे और हर महीने में बताएंगे कि जो बुध, शुक्र, सूर्य वह ग्रह किस तरह से आपको फल देंगे और उस महीने में क्या घटना विशेष हो सकती है। तो हम शुरुआत करते हैं 15 जनवरी से लेकर 12 फरवरी के बीच में। 15 जनवरी से लेकर 12 फरवरी के बीच में हम जो ये डेट्स हम लेके आए हैं हर महीने वाइज, यह सूर्य के राशि परिवर्तन के हिसाब से है। सूर्य को केंद्र में रखकर राशि फलित करने की कोशिश की गई है, जिससे हम इधर उधर बिखरे नहीं। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं 15 जनवरी से लेकर 12 फरवरी के बीच में। तो 15 जनवरी से 12 फरवरी के बीच में सूर्य जो है मकर राशि में गोचर कर रहे हैं, आपके फिफ्थ हाउस में आ जाएंगे। तो जब यह फिफ्थ हाउस में सूर्य आपके यहाँ आ जाएंगे और मंगल देव जो है 5 फरवरी भी को आपके फिफ्थ हाउस में आ जाएंगे। तो सूर्य जब तक, मंगल देव जब तक यहाँ नहीं आते हैं, या बुध जो है 1 फरवरी, मतलब जनवरी का जो महीना है 15 जनवरी से लेकर तीस इकतीस जनवरी तक का, आपको अनावश्यक खर्चे संतान की वजह से या कोई नई आपकी हॉबी की वजह से या आपके कुछ न कुछ खर्चे इस तरह से रहेंगे। वहाँ कुछ न कुछ बाधाएं आ सकती है, वहाँ आपको मन को प्रसन्नचित वाला एनवायरनमेंट नहीं रहेगा। अगर आप किसी रिलेशनशिप के अंदर हैं तो वहाँ कुछ दिक्कतें जो है आपको विशेषकर जो देखने को मिलेगी वह जो है एक, एक फरवरी तक विशेष देखने को मिलेगी और 1 फरवरी के बाद में भी आपको मिल सकती है। तो यह महीना संतान समस्याओं से लेकर, लेकर आपके पर्सनल संबंध हैं उनको लेकर आपके लिए थोड़ा सा विचलित करने वाला है। इस समय किसी नई चीज़ की शुरुआत आपको नहीं करनी चाहिए, ये आप विशेष ध्यान रखें। यह महीना इस मामले में सही नहीं है। अब हम अगर देखें तो बुध जो है वह 1 फरवरी तक आपके फोर्थ हाउस में बने हुए रहेंगे। तो यह 1 फरवरी तक आपको विशेष फायदा देंगे। माता से लेकर आपको कोई अच्छा शुभ समाचार मिल सकता है। वहाँ अगर आपका कोई आर्टिस्टिक वर्क है तो वहाँ आपको विशेष फायदा मिल सकता है। वहाँ आपको ये विशेष फायदा देने को बुध देव तैयार रहेंगे, वहाँ से भी आपको फायदा हो सकता है। लेकिन यहाँ पर मंगल देव जो है वो 5 फरवरी तक रहेंगे, तो थोड़ा बहुत वाहन चलाने में आपको 5 फरवरी तक आपको क्या करना चाहिए, थोड़ी सी रिस्क कम लेनी चाहिए। 5 फरवरी तक आपको वाहन चलाने में थोड़ी सी ज़्यादा तेज़ी के साथ नहीं चलाना चाहिए, थोड़ी सी एहतियात बरतनी चाहिए 5 फरवरी तक। 18 जनवरी को जो है बुध आपके फोर्थ हाउस में आ जाएंगे। तो अगर आपका आर्टिस्टिक वर्क है, आप मीडिया में हैं या कुछ इस तरह से काम करते हैं, तो आपका 18 जनवरी के बाद में बहुत ही अच्छा योग है, वो आपके प्रोफेशनल रिलेशनशिप में उठाव लेके आएंगे। अगर आपका आर्टिस्टिक वर्क है, मीडिया से जुड़ा हुआ है, जनता से जुड़ा हुआ कोई काम है, तो वहाँ जाकर आपको विशेष फायदा ये देंगे। अब यहाँ पर जो राहु और केतु वर्ष पर्यंत आपके, केतु आपके लगन में रहेगा और राहु आपके ट्वेल्थ हाउस में रहेगा। तो इस केतु की वजह से एक चीज़ मैं बता देता हूँ, इस साल आपका सब कुछ अच्छा होता हुआ नजर आता है, लेकिन ये केतु आपको टेंशन देते रहेंगे। इस केतु की वजह से आपको थोड़ी बहुत टेंशन रहेगी, कोई ना कोई मैटर आपको परेशान करता रहेगा। तो इसका मैंने उपाय बता दिया है क्या करना है। जिन भी, जो भी किसी भी आश्रम में जाइए जहाँ बच्चों का प्रॉब्लम चल रही हो, वो फिजिकली चैलेंज हो, वहाँ पर कुछ दान कीजिए, जिससे ये टेंशन वाला जो पोर्शन है, जो आप बिना फालतू का मानसिक तनाव लेने वाले हैं इस वर्ष, वह आपको कम रहे और टेंशन नहीं हो। और हो सकता है कि अगर कोई सर्जरी अगर हो सक इस वक्त आप अगर प्लान करते हैं तो अपने एस्ट्रोलॉजर से अच्छी एडवाइस लेकर उस सर्जरी को प्लान करें। अब हम बात करते हैं 13 फरवरी से लेकर 13 मार्च के बीच में। तो 13 फरवरी से लेकर 13 मार्च के बीच में सूर्यदेव आपके सिक्स्थ हाउस में आ जाएंगे। बहुत ही शानदार बात है। शनिदेव यहाँ पर हैं ही हैं, सिक्स्थ हाउस के अंदर स्वगरी बने हुए रहेंगे, साल वर्ष पर्यंत यहीं रहेंगे। तो अब आपको नौकरी के अंदर विशेष फायदे के योग बनते हैं। नौकरी के अंदर आपको विशेष फायदा हो सकता है। आपका अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ विशेष फायदा हो सकता है। और अगर लोन का कोई मैटर है तो कोर्ट कचहरी का कोई मैटर है तो वहाँ विशेष फायदा हो सकता है। यह टाइम जो है 13 फरवरी से 13 मार्च का, इन मामलों में बहुत ही शानदार रहेगा, लकी रहेगा। बुध और शुक्र जो हैं फिफ्थ हाउस में आपके रहेंगे, मंगल यहाँ पर उच्च का रहेगा। तो संतान समस्याएं थोड़ी बहुत आती रहेगी, थोड़ा बहुत आपको परेशान करेगी। नया काम अगर आपने कोई शुरू किया है, नई कोई हॉबी है या कोई नया कोर्स ज्वाइन किया है इस समय, तो थोड़ा सा वहाँ आपको स्ट्रगलिंग फेस का सामना करना पड़ेगा, मन मुताबिक काम नहीं होंगे। और एक चीज़ और रहेगा इस वर्ष, इस समय 13 फरवरी से लेकर आप 7 मार्च तक, क्योंकि शुक्र यहाँ पर 7 मार्च तक आपके फिफ्थ हाउस में रहेंगे, आमोद प्रमोद के साधन में, एंटरटेनमेंट में आपका ध्यान ज़्यादा लगेगा, पढ़ाई लिखाई में आपका ध्यान थोड़ा सा कम लगेगा। और इस समय आपके नए रिलेशन भी 7 मार्च तक कोई ना कोई हो सकते हैं, बन सकते हैं। अब हम बात करते हैं 14 मार्च से लेकर 12 अप्रैल के बीच में। तो 14 मार्च से 12 अप्रैल के बीच में सूर्य जो है आपके सेवंथ हाउस में आ जाएंगे। यहाँ पर राहु पहले से रहेंगे और यहाँ पर बुध भी रहेंगे। तो यहाँ पर 7 मार्च को बुध आ चुके हैं और 7 मार्च से लेकर 26 मार्च तक आपके सप्तम हाउस में बुध बने हुए रहेंगे। अब यहाँ पर बुध जो है 7 मार्च से लेकर लगभग 26 मार्च तक यहाँ पर बना हुआ रहेगा और उसके बाद में 10 अप्रैल से लेकर 10 मई तक भी बुध यहाँ पर रहेंगे। तो यह जो मैंने टाइम बताया आपको 7 मार्च से 26 मार्च का और उसके बाद में 10 अप्रैल से लेकर 10 मई तक का, समझ में आ गया। यह समय आपकी हेल्थ के हिसाब से सही नहीं कहा जा सकता। इस समय आपको कोई शारीरिक परेशानी हो सकती है। अपनी हेल्थ का, अगर आप डायबिटिक है या कोई भी आपको क्रॉनिक इलनेस है या अस्थमेटिक है या एलर्जिक प्रॉब्लम है, तो इस समय अपना विशेष ध्यान रखें। इस समय आपको हेल्थ संबंधी कोई ऐसी समस्या आ सकती है। तो इस समय एक काम करें, जब हम राशिफल देने का मतलब ही यही होता है कि आपको उस जो घटना घटित होने वाली है उसको इफेक्ट कैसे कम किया जाए, तो उसका यही है, आप भगवान गणेश जी की शरण में जाएं, गणपति जी की शरण में जाएं। बुधवार के दिन आप गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ करें या नित्य प्रतिदिन गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ करें, या फिर दूसरा काम क्या कर सकते हैं, गणेश भगवान के मंदिर जाएं और वहां पर लड्डू का भोग लगाएं। बुधवार बुधवार ये जो काम आपको करना है, कब करना है, 7 मार्च से लेकर 26 मार्च और 10 अप्रैल से लेकर 10 मई के बीच में। अपनी हेल्थ में यह समस्या नहीं आए, इस वजह से आपको यह काम करना चाहिए। इसी के साथ में सूर्य भी यहाँ बने हुए रहेंगे तो आपके पार्टनरशिप इश्यूज भी आ सकते हैं, अपनी पत्नी के साथ में या अपने हस्बैंड के साथ में कुछ इश्यूज उभर सकते हैं, कुछ परेशानियां संबंधों में आ सकती है। यह समय थोड़ा सा क्रिटिकल रहने वाला है। यहाँ पर शुक्र जो है थर्टी फर्स्ट मार्च को आ जाएंगे। थर्टी फर्स्ट मार्च को जो है शुक्र जो आपके यहाँ पर, अ, सेवन्थ हाउस में आएंगे और थोड़ा सा बैलेंस लेके आएंगे, क्योंकि शुक्र जब भी उच्च का होता है कन्या राशि वालों के लिए बहुत बेनिफिशियल है। शुक्र ग्रह आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है और यह थर्टी फर्स्ट मार्च से लेकर ट्वेंटी सिक्स अप्रैल तक उच्च का रहने वाला है। तो इस समय भाग्य का साथ आपको पूरा मिलेगा। आपके जो रिलेशन बिगड़ रहे होंगे, जो मैंने जिनके मैंने बारे में बताया, वह अपने आप ही भाग्य के साथ की वजह से सुधर जाएंगे। भाग्य का पूरा साथ मिलेगा और पत्नी का भी सहयोग इस समय आपको मिलने लग जाएगा। जो थोड़ा बहुत, अ, सूर्य यहाँ पर प्रॉब्लम कर रहा था, जो बुध नीच का हुआ था वो प्रॉब्लम कर रहा था, वह सब कुछ जो है थर्टी फर्स्ट मार्च को, जैसे ट्वेंटी सिक्स मार्च तक मैंने बताया कि यह, अ, प्रॉब्लम करने वाला था, ट्वेंटी सिक्स मार्च से लेकर प्रॉब्लम इसकी कम होने वाली थी, लेकिन थर्टी फर्स्ट मार्च को जो शुक्र यहाँ पर आ जाएगा तो यह प्रॉब्लम काफ़ी हद तक कम हो जाएगी, क्योंकि और ये थर्टी फर्स्ट मार्च से लेकर ट्वेंटी सिक्स अप्रैल तक यहाँ बने हुए रहेंगे। थर्टी फर्स्ट मार्च से ट्वेंटी सिक्स अप्रैल तक बने हुए रहेंगे। तो जब तक शुक्र जो है थर्टी फर्स्ट मार्च से ट्वेंटी सिक्स अप्रैल तक आपको अच्छे रिजल्ट देंगे, पत्नी के मामले में, रिलेशन के मामले में भाग्य का पूरा साथ आपको आ, मिल जाएगा, मतलब अच्छा साथ आपको मिल जाएगा। तो मतलब कि ऐसा कहा जा सकता है कि अब जो है, अब जो बुध का जो आपको 10 अप्रैल से लेकर 10 मई का टाइम था, उसमें भी आपको थोड़ी सी जो फ़ायदा जो है 26 अप्रैल तक तो शुक्रदेव दे देंगे, तो 16 दिन तो शुक्र की वजह से अच्छे चले जाएंगे। तो वो जो बड़ा टाइम था हेल्थ को लेके तो डिस्प्यूट रहेगा, लेकिन जो वाइफ के साथ में जो रिलेशनशिप में इश्यू आ रहे थे, जो भाग्य का साथ कम मिल रहा था, वह सब कुछ आपको आना कम हो जाएगा। भाग्य का साथ मिलेगा, पत्नी का सहयोग मिलेगा, बिजनेस के अंदर कोई इश्यू आ रहा था पार्टनर के साथ में तो वह भी सॉल्व हो जाएगा इस शुक्रदेव की वजह से। शुक्रदेव थर्टी फर्स्ट मार्च से ट्वेंटी सिक्स अप्रैल तक आपको पूरा फायदा देंगे। अब हम बात करते हैं 14 मई से लेकर 14 जून तक। इस समय क्या होगा कि पिछले महीने में एक महीना हम, अब हम बात करते हैं 13 अप्रैल से लेकर 13 मई तक, 13 अप्रैल से लेकर 13 मई तक। तो 13 अप्रैल से लेकर 13 मई के बीच में क्या होगा कि सूर्य जो है आपके अष्टम में चला जाएगा और उच्च के हो जाएंगे। तो इस समय कोई बहुत बड़ा खर्चा आ सकता है, कोई बहुत बड़ी ऐसी घटना आपके सामने आ सकती है जिसमें आपका खर्चा हो जाए, पैसे का इन्वेस्टमेंट इस समय जो आपका अनएक्सपेक्टेड हो उस तरह का खर्चा हो सकता है। बुध जो है यहाँ पर अपने 10 मई को आ जाएंगे। 10 मई को बुध के यहाँ पे आने की वजह से थोड़ा सा अब आपको हेल्थ के अंदर जो आपको पहले प्रॉब्लम आ रही थी जब तक बुध नीच का था, उसमें थोड़ी सी आपको सहायता मिलेगी। मतलब 10 मई के बाद में आपकी हेल्थ में आप थोड़ा सा सुधार महसूस कर पाएंगे। शुक्र आपके 26 अप्रैल के बाद में यहाँ पर आ जाएंगे अष्टम के अंदर, तो जो उच्च का जो सहयोग मिल रहा था वह थोड़ा सा कम हो जाएगा। पहले जितना भाग्य का साथ अब नहीं मिलेगा, क्योंकि शुक्र जो है 26 अप्रैल के बाद में उच्च के नहीं रहेंगे, तो 26 अप्रैल तक आपको भाग्य का पूरा साथ देंगे। अब यहाँ पर 13 अप्रैल से 13 मई के बीच में एक बहुत ही बड़ी घटना घटित होने वाली है और वह है गुरु का राशि परिवर्तन जो 1 मई को होने वाला है। तो 1 मई को जो गुरु का यह राशि परिवर्तन होगा यह आपके लिए शानदार रहने वाला है। अभी तक गुरु आपके अष्टम में बने हुए रहे थे तो आपको बिना फालतू की कहीं ना कहीं से ऑब्स्टेकल आ रहे होंगे, चलते काम में कहीं ना कहीं रुकावट आ रही होगी, बिना फालतू काम अटक रहे होंगे। लेकिन व्यापार के मामले में बात विशेषकर हो रही है, वाहन के मामले में बात हो रही है, मकान के मामले में बात हो रही है, इन मामलों में थोड़ा सा या माता से रिलेटेड कुछ इश्यूज आ रहे होंगे जो पिछले एक साल से आ रहे होंगे और वह अब जो है मई के बाद में बदल जाएंगे। अब आपको मकान वाहन से भी फायदा होने के योग बनेंगे, माता के साथ में रिलेशन भी आप पहले से बेहतर कर पाएंगे और पार्टनरशिप इश्यूज अगर कुछ चल रहे थे, बिजनेस अगर आप डेली वेजेस का कोई बिजनेस था, शॉप है, कोई दुकानदारी वगैरह है, तो अब जो है बिना फालतू के जो ऑब्स्टेकल्स आ रहे थे वह अब मई के बाद में बंद हो जाएंगे। बिना फालतू के जो भाग्य की वजह से जो रुकावट आ रही थी वह अब कम हो जाएगी इन मैटर्स के अंदर, क्योंकि आपके फोर्थ और सेवन्थ का लॉर्ड जो है वह गुरु है जो कि खड्डे में गया हुआ था, अष्टम में गया हुआ था और अब वह नवम में आने की वजह से काफ़ी अच्छा सुधार देखने को मिलेगा। तो यह परिवर्तन जो है गुरु ग्रह का परिवर्तन आपके लिए बहुत अच्छी बात है और लगभग एक साल से ज़्यादा टाइम तक, लगभग एक वर्ष तक गुरु आपके नाइन्थ हाउस में बने हुए रहेंगे, तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है और यही टर्निंग पॉइंट यहाँ से आपके जीवन में शुरू हो जाएगा। अब हम बात करते हैं 14 मई से लेकर 14 जून तक। तो 14 मई से लेकर 14 जून तक अगर आप देखेंगे तो सूर्य आपके नाइन्थ हाउस में होगा और वह गुरु के साथ में युक्ति बनाएगा। तो यहाँ पर सूर्य जब आपके नाइन्थ हाउस में जाएगा, गुरु यहाँ आ चुका है, भाग्य का साथ देने को तैयार है, लेकिन सूर्य के यहाँ आने की वजह से थोड़ा सा भाग्य का साथ आपको इस महीने थोड़ा सा कम मिलेगा। थोड़े से भाग्य की वजह से आपके काम अटकेंगे। बाहर से अगर कोई विदेश के साथ आपकी डील होती है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कोई बिजनेस होता है, तो थोड़ा सा आप उसमें बदलाव अनुभव करेंगे, थोड़ा सा सपोर्ट कम रहेगा। बुध आपके अष्टम में बने हुए रहेंगे और शुक्र भी आपके अष्टम में बने रहेंगे। थर्टी फर्स्ट मई तक तो बुध और नाइनटीन मई तक जो है शुक्र जो है यहाँ तक बने हुए रहेंगे। तो बुध और शुक्र की युक्ति यहाँ पर रहेगी। हेल्थ के अंदर थोड़ा सा आप सुधार जो आपको था वो थर्टी फर्स्ट मई तक रहेगा। थर्टी फर्स्ट मई के बाद में हेल्थ के अंदर आपको थोड़ा सा और परेशानी आ सकती है, लेकिन पहले जितनी परेशानी कभी नहीं आएगी। जब बुध नीच का हुआ था उतनी परेशानी रहेगी, थोड़ी बहुत दिक्कत रहेगी। और शुक्र जो है वह नाइनटीन मई को जो है आपके जो है सेकंड हाउस नाइन्थ हाउस में आकर स्वगृही हो जाएंगे। तो पहले तो शुक्र उच्च के हुए थे, तब आप उनको बेनिफिट दिया था, और अब जो शुक्र स्वगृही हो रहे हैं नाइनटीन मई को, तो यहाँ नाइनटीन मई को जो शुक्र स्वगृही होंगे यह अपने लिए बहुत ही तगड़ी बात है। और यह पंद्रह जून तक लगभग यहाँ रहेंगे। तो नाइनटीन मई से लेकर पंद्रह जून तक का जो टाइम है शुक्र जो स्वगृही हो रहा है, तो यहाँ पर अपन को भाग्य का वापस साथ मिलने लग जाएगा। सूर्य ने आकर भाग्य का साथ थोड़ा कम दे दिया था, तो ये पाँच सात दिन की बात थी। उसके बाद में जैसे जैसे शुक्र के अंश अंश बढ़ते रहेंगे, शुक्र का साथ ज़्यादा मिलेगा और भाग्य का साथ वापस मिलना शुरू हो जाएगा। इंपोर्ट एक्सपोर्ट का अगर कोई बिजनेस है, शुक्र से रिलेटेड कोई बिजनेस करते हैं, मीडिया के अंदर है, या कोई आप आपकी कॉस्मेटिक की कोई दुकान है, या फिर आप कोई बहुत बड़ा शुक्र से जुड़ा हुआ बात करते हैं, लेडीज़ आइटम से जुड़ा हुआ कोई बिजनेस करते हैं, तो इस समय वापस नाइनटीन मई के बाद में आपको पूरा सहयोग मिलना शुरू हो जाएगा। शुक्र स्वग्रही हो जाएगा इस वजह से। अब हम बात करते हैं पंद्रह जून से लेकर पंद्रह जुलाई के बीच में। तो पंद्रह जून से लेकर पंद्रह जुलाई के बीच में अब शुक्र जो है आपके टेंथ हाउस में आ चुके हैं। तो अब यहाँ पर इतना सहयोग पहले जितना शुक्र अपन को दे रहा था नाइनटीन मई के बाद में, अब उतना नहीं मिलेगा, थोड़ा कम मिलेगा। तो वो सब चीज़ें भाग्य का साथ वगैरह थोड़ा सा कम हो जाएगा, पहले जितना नहीं रहेगा। सूर्य आपके टेंथ हाउस में आने की वजह से सूर्य यहाँ पर बेनिफिट देंगे और बुध यहाँ पर स्वग्रही हो जाएंगे। अब यहाँ पर जो सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट जो है वो बुध का स्वग्रही होना है, और बुध यहाँ पर पंद्रह जून के आसपास आ जाएंगे और लगभग उनतीस जून तक यहाँ बने हुए रहेंगे। तो जब बुध टेंथ हाउस में आकर स्वग्रही हो जाएगा, तो अब जो अगर कोई हेल्थ के अंदर प्रॉब्लम चली थी जब बुध नीच का हुआ था या बुध जब नाइन्थ हाउस में गया था उस वक्त, वह सब अब जाती रहेगी। हेल्थ में एक अच्छी ऊर्जा फील करेंगे, समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा बढ़ेगी। बुध से जुड़े हुए बिजनेस के अंदर हैं, फाइनेंस का मैटर है, एजेंट बनकर काम करते हैं या बुध से लेखक हैं, तो यह सब जो चीज़ें हैं वह शानदार रिजल्ट देगी। इस समय खुद के अंदर कॉन्फिडेंस तगड़ा रहेगा और समाज में वाहवाही भी होगी। तो यह बहुत ही अच्छा टाइम रहेगा। यह टाइम है पंद्रह जून से लेकर उनतीस जून तक का, तो यह समय बहुत अच्छा है। इस समय अपने बड़े बड़े काम निपटाने की कोशिश कीजिए। अब इस समय एक ग्रह जो है वह है मंगल ग्रह। अब मंगल ग्रह के बारे में हम एक दो महीने रह गया उनके बारे में बात कर लेते हैं। मंगल जहां जहां आपके लिए कन्या राशि के लोगों के लिए मंगल ग्रह हमेशा चैलेंज लेके आते हैं, क्योंकि यह बुध के अतिशत्रु हैं मंगल। तो मंगल जहां जहां जिस घर में इनका जाना होता है वहां वहां थोड़ी सी प्रॉब्लम देते हैं। जैसे हम पिछले महीने हमने देखा था कि मंगल जब आपके सेवन्थ हाउस में आ जाएंगे 14 मई से लेकर 14 जून तक आपके सेवन्थ हाउस में रहेंगे, तो वहाँ पर भी ये अपने फैमिली, आपके वाइफ के साथ में रिलेशन और बिजनेस रिलेशन के अंदर प्रॉब्लम खड़ा करेंगे। तो वहाँ पर ये आपको विशेष ध्यान रखना है कि 1 जून तक जो है, 14 मई से लेकर 1 जून तक यहाँ प्रॉब्लम देंगे मंगलदेव। फैमिली बिजनेस के अंदर, फैमिली बिजनेस या पार्टनरशिप बिजनेस के अंदर ये प्रॉब्लम देंगे। और अपनी वाइफ के साथ में या हस्बैंड के साथ में कोई बहुत ही ज़्यादा एग्रेशन के साथ में अगर कोई बोल बोलते हैं आप, तो वो बहुत ही ज़्यादा आपके लिए नेगेटिव रहेंगे। तो यह समय आपके लिए राहु मंगल का अंगारक योग जो है वो इस समय यहाँ बना हुआ रहेगा। तो इस समय इन दोनों रिलेशन, बिजनेस पार्टनरशिप्स और अपनी वाइफ या हस्बैंड के साथ में, लाइफ पार्टनर के साथ में आपको थोड़ा सा सावधानी रखनी चाहिए। अब इसके साथ में जो 15 जून से 15 जुलाई के बीच में जो बुध देव हमको विशेष फायदा दे रहे थे, वहाँ मंगल जो है स्वग्रही हो जाएंगे अष्टम में आके। तो पहले जो अपने जो रिलेशन में प्रॉब्लम आ रही थी वह जो है 1 जून के बाद में आना कम हो जाएगी और 15 जुलाई तक, लगभग 13 जुलाई तक मंगल देव जो है यहाँ स्वग्रही रहेंगे। तो थोड़ा सा लाइफ के अंदर ऑब्स्टेकल्स कम कर देंगे, ज़्यादा कम तो नहीं कर सकते, लेकिन थोड़ा बहुत स्वग्रही हैं तो थोड़ा सा जीवन में ऑब्स्टेकल्स जो हैं वो थोड़े बहुत हटा देंगे, थोड़े बहुत रुकावटें जो आ रही थी वो कम कर देंगे, अनावश्यक खर्चे या बेवजह कोई प्रॉब्लम आ जाती थी तो उसको भी कम कर देंगे। तो यह टाइम जो है मंगल के हिसाब से पहले के बजाय ज़्यादा अच्छा है। अब हम बात करते हैं 15 जुलाई से लेकर 15 अगस्त के बीच में। तो 15 जुलाई से लेकर 15 अगस्त के बीच में अगर आप देखें तो बुध जो है आपके जो है इलेवेंथ हाउस में बना हुआ है। अब बुध जो इलेवेंथ हाउस के अंदर है वो चंद्रमा की कर्क राशि के अंदर है। वैसे तो बुध आपके लिए बहुत फायदेमंद रहता है और यहाँ इलेवेंथ हाउस में जाकर इसको फायदा देना चाहिए, कम देता है इलेवेंथ हाउस में गोचर के हिसाब से, लेकिन यहाँ पर भी थोड़ा बहुत ही दे पाएंगे, ज़्यादा नहीं पाएंगे। तो थोड़े बहुत जो पैसे का फ़ायदा पहले जो हो रहा था उससे थोड़ा सा कम होगा, लेकिन थोड़ा बहुत ही होगा, ज़्यादा फ़ायदा नहीं हो सकता। लेकिन शुक्र जो है वह आपके जब इलेवेंथ हाउस में रहेंगे थर्टी फर्स्ट जुलाई तक, और थर्टी फर्स्ट जुलाई के बाद में जब ये ट्वेल्थ हाउस में जाएंगे तो शुक्र आपको बेनिफिट देने को तैयार हैं। अगर आप कॉस्मेटिक इंडस्ट्री के अंदर, मीडिया के अंदर, लेडीज़ आइटम के अंदर कोई बिजनेस करते हैं तो शुक्र आपको पूरा सहयोग देंगे, पैसे का बहुत ज़्यादा फायदा भी करवाएंगे। साथ में सूर्य जो है वह भी यहाँ पे बना हुआ रहेगा, तो मेडिसिन के बिजनेस के अंदर या कोई गवर्नमेंट सर्वेंट का कोई काम करते हैं, गवर्नमेंट में कोई बॉस वगैरह हैं, तो यहाँ जो है पैसे के हिसाब से शानदार समय रहेगा। कोई पदवी उपमा इस तरह से मिल सकती है। यह समय नए रिलेशन भी स्थापित हो सकते हैं जो आपको फ़ायदा उठाएंगे। तो 15 जुलाई से 15 अगस्त के बीच में समय इस तरह से आपका फेवरेबल रहेगा। मंगल यहाँ पर जो है आपके नाइन्थ हाउस के अंदर आ जाएंगे, तो अगर बहुत बाहर से कोई डील होती है या आपके पिता के साथ में अगर आपके रिलेशन जो हैं इस समय थोड़े से चैलेंजिंग हो सकते हैं, और अगर कोई छोटा मोटा ट्रांसपोर्ट का काम करते हैं जिसमें ट्रेवलिंग छोटी मोटी ज़्यादा होती है, तो उस समय थोड़ा सा बच के रहें, या कोई बड़ी ट्रेवल का प्लान करते हैं तो इस समय थोड़ा सा बच के करना चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो तो ही हमको करना चाहिए। अब हम बात करते हैं 16 अगस्त से लेकर 15 सितंबर तक का, 15 सितंबर, 16 अगस्त टू 15 सितंबर, 16 अगस्त से 15 सितंबर के बीच में। तो अब यहाँ हम देखेंगे तो सूर्य जो है आपके ट्वेल्थ हाउस में आ जाएंगे और स्वगृही हो जाएंगे, खुद की राशि के अंदर आकर स्वगृही हो जाएंगे। अब इस वजह से थोड़े बहुत खर्चे होंगे। पहले जो खर्चे बिल्कुल भी नहीं हो रहे होंगे या ज़्यादा पैसा बचा पा रहे होंगे, तो इस समय थोड़े बहुत खर्चे आपके शुरू हो जाएंगे, क्योंकि बुध भी जो है आपका यहाँ रहेगा 22, बुध यहाँ पर आ जाएगा 19 जुलाई से लेकर 19 जुलाई से लेकर 22 अगस्त तक जो है बुध जो है 19 जुलाई से लेकर 22 अगस्त जो है बुध आपके ट्वेल्थ हाउस में रहेगा। ये डेट नोट कीजिए आप, 19 जुलाई टू 22 अगस्त। तो जब तक बुध आपके यहाँ पर ट्वेल्थ हाउस में रहेंगे, इस समय हेल्थ की परेशानी आ सकती है, अनावश्यक खर्चे हो सकते हैं, हॉस्पिटल के चक्कर लग सकते हैं, कोर्ट कचहरी का कोई विवाद हो सकता है। तो यह समय वापस अपन को गणेश भगवान की शरण में जाना है, गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ करना है, या गणपति भगवान के मंदिर जाकर लड्डू अपन को चढ़ाना है, या गणपति भगवान जो भी आपके शहर के सबसे फेमस गणपति जी का मंदिर हो उनके दर्शन करने हैं, उनकी शरण में जाना है। तो यह अपन को ध्यान रखना है जब जब बुध अपने ट्वेल्थ हाउस में जाता है या नीच का होता है, विशेषकर कन्या राशि के लिए बात हो रही है यहाँ पर, क्योंकि आपका जो राशि स्वामी है वह बुध है। तो अब इस तरह से ये हो गया। शुक्र जो है आपके ट्वेल्थ हाउस में 16 अगस्त से सोलह पंद्रह सितंबर के बीच में बात करें तो 16 अगस्त से 26 अगस्त तक जो है आपके ट्वेल्थ हाउस में रहेंगे। तो इस वजह से आपके कॉस्मेटिक आइटम पे या लग्जरी आप बढ़ाना चाहें इस मामले में कोई बड़ा खर्चा कर सकते हैं। और उसके बाद में ये लगन में आ जाएंगे तो लाइफ थोड़ी सी रिलैक्स मोड पे चली जाएगी, थोड़ा सा काम का प्रेशर कम हो जाएगा, आप फालतू की एक्टिविटीज़ में ज़्यादा ध्यान देंगे और आप थोड़ा रेस्ट करना पसंद करेंगे, आमोद प्रमोद में जब मैं ज़्यादा व्यतीत होगा। अब इस समय मंगल जो है 27 अगस्त तक आपके नाइन्थ हाउस में रहेंगे। तो जो मैंने पहले बताया बड़ी यात्रा से बचना चाहिए, छोटी-छोटी यात्राओं से भी बचना चाहिए, और फादर के साथ में रिलेशनशिप इश्यूज थोड़े उभर के सामने आ सकते हैं। भाग्य के अंदर कभी कोई ऐसा हो सकता है कि बनता काम थोड़ा सा बिगड़ जाए या उस तरह से नहीं कंप्लीट हो पाए जिस तरह से आप चाहते हैं। तो 27 अगस्त को यहाँ जो है आपके टेंथ हाउस में चले जाएंगे। तो जब यहाँ टेंथ हाउस में जाएंगे और 27 अगस्त से लेकर फिर सितंबर अक्टूबर में भी ये वहीं बने हुए रहेंगे। तो मंगल के बारे में एक बात हूँ, अब क्या होगा कि मंगल जब 10, ये लगभग आपका 27 से लेकर ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर तक मंगल जो है आपके टेंथ हाउस में रहेंगे, तो आपको मान सम्मान में आपको कमी देखने को मिलेगी। जो बुध जब वो पहले मान सम्मान दे रहा था वह मंगल नहीं देंगे, मान सम्मान में कमी लेके आएंगे, पिता के साथ रिलेशन में प्रॉब्लम करेंगे, आप बहुत ज़्यादा कोई काम कर देते हैं, उसके बाद में आप चाहते हैं कि उसका फल आपको मिले, आपका वाही वाही हो, तो वह चीज़ नहीं हो पाएगी। मंगल बिना फालतू की प्रॉब्लम क्रिएट करेगा और बहुत ज़्यादा काम करने के बाद में भी आपके लिए इस समय विशेषकर थोड़ा सा कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट रहेगा। जो आपको फ़ायदा मिलना चाहिए था, आपका जो नाम होना चाहिए था, वह इस समय नहीं होगा। मंगलदेव यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, तो ये आपको ध्यान रखना है। मंगल की वजह से थोड़ी सी दिक्कतें कन्या राशि के लोगों को रहती है, तो इस वजह से अपन को एक काम करना चाहिए कि आप हनुमान चालीसा का नित्य प्रतिदिन पाठ कर सकें, तो नित्य प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें, जिससे मंगल के भी आपको उच्च, बहुत ही सरल तरीके से हम उपाय बताते हैं जो आप बहुत ही आसानी से कर सकें, बहुत बड़ा बड़ा चढ़ा कर नहीं, बहुत ही सरल उपाय। या फिर एक काम करें, हनुमान जी के मंदिर जाएं और मसूर की दाल जो है सवा किलो मंगलवार के दिन चढ़ाएं, ये काम भी आप कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं 16 सितंबर से लेकर 16 अक्टूबर के बीच में। तो 16 सितंबर से 16 अक्टूबर के बीच में सूर्य देव जो हैं आपके राशि में आ जाएंगे। तो यह समय, और बुध आपके ट्वेल्थ हाउस में बने हुए रहेंगे। तो हेल्थ के हिसाब से बात की जाए तो यह समय क्रिटिकल है, अपनी हेल्थ का विशेष ध्यान रखना है। 23 सितंबर तक विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि 23 सितंबर के बाद में हेल्थ के हिसाब से बहुत ही शानदार समय है। इस समय बुध जो है लगन में आ जाएंगे और बुध जो है लगभग 16 अक्टूबर तक जो है लगन में बने रहेंगे। 23 सितंबर से लेकर लगभग 16 अक्टूबर तक जो है लगन में बने रहेंगे, और जब वो लगन में बने रहेंगे तो वो उच्च के हो जाएंगे। तो हेल्थ समस्याएं जो पहली बहुत मैंने बताई थी पिछले महीने थी, वह अब ठीक होना शुरू हो जाएगी। हेल्थ में बेनिफिट मिलेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा आपका, विश्वास बहुत, चतुराई से जो निर्णय लेना चाहते थे वो, तो अब यह टाइम ऐसा आएगा कि आप लोगों को चतुराई से जवाब देंगे। 23 सितंबर के बाद में चतुराई आपके अंदर बहुत ज़्यादा आएगी, माइंड में क्लेवरनेस जो होगी, क्योंकि बुध उच्च का है और आप, आप वैसे भी बहुत क्लेवर लोग हैं, बहुत ही समझदार लोग हैं, चतुराई के साथ आगे बढ़ने वाले लोग हैं, और उसके अंदर शुक्र का अगर आप लोगों को साथ मिल जाए तो फिर आप रुकने वाले नहीं हैं, फिर आपकी रफ्तार मत पूछिए आप, अगर आपको शुक्र का साथ। तो इस समय आपको शुक्र का साथ भी मिल जाएगा, क्योंकि 19 सितंबर को शुक्र जो है सेकंड हाउस में जा चुके होंगे और ट्वेंटी पहले 19 को शुक्र चले जाएंगे सेकंड हाउस के अंदर, स्वगृही हो जाएंगे, और 23 सितंबर को बुध आ जाएंगे। तो 23 सितंबर के बाद में पैसे का फ्लो बहुत अच्छा बढ़ सकता है, आपकी हर बात मानी जाएगी, चाहे आप वर्किंग प्लेस पे हो चाहे परिवार के अंदर हो, आपकी वाहवाही का टाइम रहेगा ये। तो इस टाइम का पूरा का पूरा फायदा आप उठाएं। बस मंगलदेव थोड़ा सा परेशान कर रहे हैं और वो कहाँ कर रहे हैं पहले डिस्कस हो गया, इसको रिपीट नहीं करते हैं। 13 अक्टूबर तक आपको शुक्रदेव का साथ मिलता रहेगा, 13 अक्टूबर तक। तो कितनी अच्छी बात है, परिवार के काम फटाफट निपटेंगे, परिवार का सहयोग बहुत अच्छा मिलेगा, सेविंग बहुत अच्छी होगी। तो यह समय जो है 23 सितंबर से लेकर 13 अक्टूबर तक का मजा लीजिए इस समय का, अच्छे से अच्छे काम इस समय निपटा दीजिए, बड़े-बड़े काम इस समय निपटा सकते हैं। अब हम बात करते हैं 17 अक्टूबर से लेकर 15 नवंबर तक का। अब क्या होगा कि बुध सेकंड हाउस में, सूर्य अब नीच के हो जाएंगे सेकंड हाउस में जाने के बाद। अब ये खर्चा कराएंगे, जो पहले सेविंग हो रही थी उसमें ये कुछ गतिरोध लेके आएंगे, कुछ एक्सपेंसेस बढ़ जाएंगे, परिवार की तरफ आपका ध्यान ज़्यादा जाएगा। शुक्र आपका थर्ड हाउस में रहेगा सात नवंबर तक, तो शुक्र आपकी थोड़ा बहुत चेंजेज करवाएंगे, छोटे मोटे चेंजेस लाइफ के अंदर लेके आएंगे जो शुक्र से रिलेटेड होंगे। और सात नवंबर को शुक्र जो है आपके फोर्थ हाउस में आ जाएंगे। तो अब मकान और वाहन के अंदर अगर आप कुछ काम करवाना चाहते थे या वहाँ कुछ आपको सहयोग चाहिए किसी का, तो वो मिलना आपको शुरू हो जाएगा। माता के बारे में भी पॉजिटिव रिजल्ट सात नवंबर के बाद में आपको मिलने शुरू हो जाएंगे। वैसे माता के बारे में, मकान के बारे में, वाहन के बारे में जो पॉजिटिव रिजल्ट है वह एक मई के बाद में भी मिलना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि गुरु का राशि परिवर्तन होने के बाद में यह चीज़ हो जाएगी। पार्टनरशिप के अंदर भी आपको जो है एक मई के बाद में पार्टनरशिप बिजनेस में भी थोड़ा बहुत फ़ायदा देखने को मिल जाएगा गुरु की वजह से। तो <clears throat> इस तरह से ये सत्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर का टाइम रहने वाला है। कुछ खर्चे वाला, कुछ परेशानी वाला, पहले महीनों से थोड़ा सा कम फायदे वाला। अब हम बात करते हैं सोलह नवंबर से लेकर चौदह दिसंबर के बीच में। तो सोलह नवंबर से चौदह दिसंबर के बीच में शुक्र आपके फोर्थ हाउस में रहेंगे। तो मकान वाहन के बारे में बात कर ली, कब आगे सात नवंबर को यहाँ आ सके। तो यहाँ पर अगर आप मीडिया के क्षेत्र में हैं, अगर आप कोई शुक्र से जुड़े हुए बिजनेस के अंदर हैं, कोई आर्टिस्टिक काम करते हैं जो शुक्र से जुड़ जाता है, तो इस समय जनता का कोई सहयोग चाहिए तो वह सात नवंबर से लेकर दो दिसंबर तक का आपको बहुत शानदार मिलने वाला है। इसमें आपकी वाई वाई होने वाली है, यह बहुत ही अच्छा टाइम रहेगा। बुध आपका थर्ड हाउस में रहेगा इस वक्त, तो इस वजह से हेल्थ को लेकर थोड़ा बहुत ध्यान रखें। हेल्थ के और छोटी मोटी चेंजेस आपको इस समय परेशान कर सकते हैं, छोटी मोटी यात्राएं हो सकती है, तो उसको सोच समझ के करने की ज़रूरत है। अब यहाँ पर जो है ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर को मंगल के बारे में बात कर लेते हैं। ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर को मंगल जो है वह आपके इलेवेंथ हाउस में जाकर नीच के हो जाएंगे। तो अब ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर के बाद में पैसे को लेकर थोड़े से खर्चे ज़्यादा रह सकते हैं। वो फ़ायदा जो पहले अपन को ट्वेंटी थ्री सितंबर से मिल रहा था, जो शुरू हो गया था थर्टीन अक्टूबर तक का, वह अब ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर के बाद में थोड़ा कम शुरू होना शुरू हो जाएगा और वह मंगल की वजह से होगा, क्योंकि मंगल आपके इलेवेंथ हाउस में जाकर नीच के हो जाएंगे, तो फ़ायदे के कुछ सौदे अब आपको थोड़े कम मिलेंगे। लोगों का सहयोग ज़्यादा मिल सकता है, कुछ चेंजेस ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन पैसे का फ़ायदा मंगल की वजह से ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर के बाद में वर्ष पर्यंत तक थोड़ा सा कम रहेगा। मंगल देव थोड़े से कम मेहरबान रहेंगे, लेकिन जनता का सहयोग अच्छा मिलेगा। और दो दिसंबर को जब शुक्र का राशि परिवर्तन आपके फिफ्थ हाउस में रहेगा तो आपके नए रिलेशनशिप बन सकते हैं और आमोद प्रमोद में, एंटरटेनमेंट में आपका समय ज़्यादा जा सकता है। तो इस तरह से हमने देखा कि यह साल जो है मई के बाद में आपका काफ़ी अच्छा है। कुछ महीने बहुत ज़्यादा फायदे वाले हैं तो कुछ महीने थोड़ा सा दिक्कत वाले हैं। राशिफल बताने का मतलब ही यही होता है कि आप अच्छे टाइम का पूरा यूटिलाइजेशन करें।
आप लोगों से एक ही निवेदन है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बटन को ऑन करके रखें, जिससे कोई भी नया वीडियो हम लेके आएँ तो आपको तुरंत मिल जाए। ऐसा नहीं हो कि वह त्यौहार ही निकल जाए और वीडियो फिर आप बाद में देखें, ऐसा कई बार होता है। तो इस वजह से नोटिफिकेशन आपको ऑन रखना है, जिससे आपको वीडियो आते ही उसकी जानकारी मिल जाए। और नया साल आपके लिए मंगलमय हो। जय श्री कृष्ण।